हेलो दोस्तों, Trading With Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज इस video में हम बात करने वाले हैं Godrej Consumer Product के बारे में। आज इसके शेयर प्राइस पे 23% तक का ग्रोथ देखने को मिला था। तो चलिए डिटेल्स में जानते हैं इसके पीछे रीज़न क्या है और इसके आने वाले समय में क्या इसमें और भी उछाल रहेगी, सारा चीज़ें डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार के और भी वीडियोस के लिए अभी आप इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हमेशा प्रेस करके रखिए और video को लाइक भी कर दीजिए। मैं आपके लिए ऐसे video बनाते रहूँगा। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और जानते हैं डिटेल्स में Godrej Consumer Product के बारे में। दोस्तों, अभी दोपहर, अभी सुबह के दस बजकर चौवन मिनट हुए हैं और अभी आज के ट्रेडिंग सेशन में गोदरेज कंज्यूमर का शेयर प्राइस सात सौ पचहत्तर रुपये पे ओपन हुआ था, सात सौ तिहत्तर रुपये पंद्रह पैसे का लो बनाया था और उसके बाद ज़बरदस्त तेज़ी बनाई और आठ सौ बयानबे रुपये तक का हाई देखने को मिला था। अभी फाइनली आठ सौ इक्यासी रुपये पचास पैसे पे ट्रेड कर रहा है और तेईस परसेंट का हमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है। दोस्तों, ये एक लार्ज कैप इस स्टॉक है और इनका मार्केट कैप है तिहत्तर हज़ार दो सौ चार दशमलव नौ शून्य करोड़ का। अर्निंग पर शेयर है पंद्रह रुपये पचास पैसे, पी रेशियो छियालीस रुपये है, छियालीस दशमलव एक नौ और इंडस्ट्री का है sixteen sixty two point three zero. तो यहाँ पे ये अपने इंडस्ट्री के पी से भी सस्ता मिल रहा है और eighty nine point five four रुपये इसका बुक वैल्यू है। कंपनी का फेस वैल्यू एक रुपये है और कंपनी के का जो बावन वीक का हाई था आठ सौ आठ रुपये और लो था पाँच सौ दस रुपये, लेकिन इसको आज इस स्टॉक ने इसे ब्रेक कर दिया है। यहाँ पे अपडेटेड नहीं है डेटा और आज ज़बरदस्त ब्रेकआउट दिया है। दोस्तों, डेट है कंपनी के पास 855 करोड़ का डेट है और कंपनी के पास कैश है छः सौ बहत्तर करोड़। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे एसेट भी है बहुत सारे, चौदह हज़ार दो सौ तिरासी करोड़ का एसेट है कंपनी के पास और लास्ट क्वार्टर की अपेक्षा इस स्टॉक पे अभी जो है इस क्वार्टर में बहुत अच्छा सेल्स ग्रोथ देखने को मिला है और इनके नेट प्रॉफिट में भी लास्ट क्वार्टर की अपेक्षा इस क्वार्टर में बहुत अच्छा नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। तो यहाँ पे बहुत अच्छा एक पॉजिटिव रिजल्ट आया है, इस वजह से इस स्टॉक में तेज़ी देखने को मिल रही है और स्टॉक जो है सस्ता भी है, अंडर वैल्यूड है, इस वजह से और भी तेज़ी इसमें बनी हुई है। और इस स्टॉक ने अपने बावन वीक का जो हाई था आठ सौ आठ रुपये उसको ब्रेक कर दिया है और नया हाई बनाया है आठ सौ बयानबे रुपये का। और तो ये बहुत अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है इस कंपनी के शेयर प्राइस पे। तो दोस्तों, ये स्टॉक अभी अपने 50 ईएमए का ऊपर कल क्लोजिंग दिया था, सात सौ ग्यारह रुपये में 50 ईएमए का लाइन था, उसके ऊपर सात सौ सोलह रुपये पे क्लोजिंग दिया है। तो यहाँ पे लगातार तेज़ी बनी रहेगी क्योंकि यहाँ पे स्टॉक जो है अभी अपर सर्किट लगा हुआ है और ये स्टॉक अपने 100 ईएमए के ऊपर भी कल क्लोजिंग दिया था। और दोस्तों कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है उसमें लगातार हमें इम्प्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा चीज़ निकल कर आता है। और देखिए दोस्तों ग्राफ में ये अपने 50 E M A, twenty M A और 5 ई एम ए से पूरा ऊपर निकल गया है और बहुत ज़्यादा ऊपर जा चुका है और ऊपर आज अच्छा क्लोजिंग देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा चीज़ पॉजिटिव थिंग्स देखने को मिल रहा है। अभी इस स्टॉक में अपर सर्किट लगा हुआ है और बहुत अच्छा तेज़ी देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.